अगर आपके पास कोई पुराना लैपटॉप है उस पर पब जी गेम प्ले करने के लिए तो मैं आपको बता दूँ कि पब जी का जो परफोर्मेंस है अगर आपका लैपटॉप पुराना है या उसके ग्राफिक कार्ड नहीं है तो काफी आपको दिक्कत का सामना करना फिर सकता है बहुत लैग आपको इसके अंदर मिलेंगे और अगर आप सोच रहे हैं कि सेकेंड हैं लैपटॉप ले लूँ मैं और जिसमें मैं पब जी के लि मैं इसमें टेंसन बडी को डाउनलोड करके उसके अंदर पबजी गेम के मजे लूँगा और लाइफ स्ट्रीमिंग भी करूँगा पर ऐसा नहीं हुआ जबकि मेरा लैपटॉप थर्ड जेनरेशन का लैपटॉप है आज से मैंने आठ या नो साल पहले इसे खरीदा था इस लैपटॉप की शॉप्स पे यह सेगिन लैपटॉप मिल जाते हैं इसके अंदर आप गेमिंग परपस के लिए लेना चाहें तो आप रोख जाईए और आप एक पीसी की तरफ जाईए सेम कंफिग्रेशन पर अगर आप पीसी लेंगे आई फाइव या आई थ्री इसके अं परफोर्मेंस मिलेगा अगर आप एसेमबल कर आते हैं तो आपको दस से बीस जार के बीच में गेमिंग पीसी एसेमबल हो जाएगा अपने पीसी की स्क्रीन पे आपको ले जाता हूं सबसे पहले मैं आपको की इक अपको दिखा देता हूं कि मेरे लैप्टॉप की जो मैं मैं बताएगी क्या कंप्रिकेशन पर मैं पीसी पे गेमिंग भी करके दिखा देता हूं पब जी तो आपको पता चल जाएगा कि कितने लाग आ रहे हैं और कितनी आपको दिफिकल्टी का सामना करना पड़ रहा है तो आगे हम अपने लैपटॉप की होम स्क्रीन पर जहां पर मैं आपको इसका अपने जाएंगे आपको यहां पर सारे आपदेख पारे हैं विंडो टैं इसके इंदे डिला हुआ है Intel Core i5 का इसके अंदर प्रोसेसर है 3320M तो इसका मुदलब यह 3rd generation का laptop है और इसके अंदर जो internal memory यानि RAM जो अवेलेबल है वो है 8GB का तो 8GB और i5 का जो combination है सुनने कोई काफी अच्छा लग रहा है यह अच्छी configuration है पच यह 3rd generation का होने के कारेंट इसके अंदर जो chip लगा हुआ है जो processor लगा हुआ है इतना powerful नहीं है जो game को सई से चला पाए और साथ वे इसके अंदर कोई graphic card भी अवेलेबल नहीं है तो graphic card के बिना अगर आप कोई game खेलते हैं तो आपका performance इतना अच्छा नहीं होगा और नहीं इस system पर आप graphic card कोई change कर सकते हैं यानि इसमें कोई graphic card का additional जो ppi slot कहते हैं वो नहीं है अवेलेबल बहुत सारी वीडियो ऐसी आती हैं जिसके अंदर आपको laptop पर external graphic card का usage बता रहे हैं कि कैसे लगाना है और वो सारी वीडियो इतनी ज्यादा effective नहीं है वो आपके laptop को इतना अच्छा performance नहीं दे पाएगा उसके अंदर काफी सारी दिखते हैं एक तो आपका laptop जो moveable है वो नहीं रह पाएगा क्योंकि इसके जाद फैन भी आपको connect करना पड़ेगा और दूसरा जो PCIe Slot हटाने के बाद जो आपको wire एक और या graphic card जो आपको मिलेगा यह support बहुत कम laptop को करता है और performance काफी laptop पे नहीं दे पाता है अब मैं चेक करवा देता हूं आपको की laptop पे पी जो PUBG का performance इतने configuration और विदाव ग्राफिक कार्ड कैसा रहेगा तो PUBG वाला मेरा screen कुल गया play मैंने press कर दिया है और यह हम पहुंच गया है PUBG की home screen पर तो यहाँ पर हम gameplay करके देख लेते हैं आप देख रहे काफी time ले रहा है इसको मेरा fan भी कखी तीज चलने लग गया है और हीट जैसे में चेक कर पा रहा है और हीट भी होने लग गया रहे लाट तो फिर भी चलाते हैं देखते हैं क्या देता है क्या पर्फॉर्मेंस रहता है जोसरे कि आप देखी रहे हैं कफी time लगा रहा है इसको open करने में भी जबकि मैं अपने आई-पैड पर जब ये खेंटा हो तो कुछे seconds में गेम के अदेख हूं अब ही मेरी home screen भी अभी तब नहीं है है हुआ है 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 हुआ है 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 तो फाइनल स्टार्ट हो चुका है, देखें क्या से थरता है परपोर्म अगर आप गेमिंग परपोर्स के लिए कोई लैपटॉप लेना चाहते हैं तो सेकंड एंड की तरफ बिल्कुल मच चाहिए आप एक पीसी ले लीजिए और क्योंकि अगर आप सेकंड लेते हैं तो भी आपको बारा से तीरा जार रुपए एटलिस उसमें स्पैंड करना पड़ेगा पर आप पीसी लेंगे दस से बीस जार के रेंज में एक अच्छा पीसी आपको मिल जाएगा गेमिंग और लाइफ स्ट्र दब दो मनता है